Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 3 अगस्त 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल पेंगोलिन के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? अभी हाल ही में एक पेंगोलिन को स्पॉट किया गया था जो बेलोपुर एरिया है नोएडा का, वहां पर पुलिस ने उसे रेस्क्यू किया और उसके बाद उसे हैंडओवर कर दिया गया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को। तो ये तो पूरा कॉन्टेक्स्ट था। बात करते हैं पेंगोलिन के बारे में। पेंगोलिन एक प्रकार का मैमल होता है जिसकी बॉडी के ऊपर कई सारे स्केल्स यानी कि परतें होती हैं। आप इस इमेज में देख सकते हैं। इसीलिए इसे स्केली एंटीटर कहा जाता है। ये चींटियों को खाया करता है, इसलिए इसके ये एक एलोंगेटेड आर्मर प्लेटेड इंसेक्टिवोर मैमल है। इसके पूरी बॉडी पर जो स्केल्स होती हैं वो उसे एक कवचनुमा आकृति दे देती हैं। ये इंसेक्ट को खाया करता है, इसीलिए इसे इंसेक्टिवोर कह दिया जाता है। ये जो स्केल्स इसके पास हैं, इसका इस्तेमाल ये एक आर्मर की तरह करता है, एक कवच की तरह करता है खुद को डिफेंड करने के लिए। किससे? प्रीडेटर्स से, जो भी जानवर इसके ऊपर हमला करते हैं। जब भी कोई जानवर पेंगोलिन के ऊपर हमला करता है तो ये पूरी बॉडी को रोल कर लेता है और रोल करके एक बॉल नुमा आकृति बना लेता है जिसके चारों ओर ये स्केल्स होती हैं। इसके बाद उस प्रीडेटर के लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो इसे अटैक कर सके, लेकिन एक प्रीडेटर है जिससे पेंगोलिन नहीं बच सकता। आप समझ गए होंगे वो कौन है। ऑब्वियसली वो है इंसान। इंसानों से ये पेंगोलिन नहीं बच पाता। मिलियंस के नंबर में इन्हें जान से मार दिया जाता है। इनके मारे जाने का एक महत्वपूर्ण कारण इनके वही स्किल्स होते हैं जिसका इस्तेमाल ये बाकी प्रीडेटर्स से बचने के लिए करता है। आयरनी है ना? क्यों मारा जाता है? देखिए, कई सारी ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में जो ये स्केल्स हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि कई सारी बीमारियां इस स्केल के इस्तेमाल से खत्म हो जाती हैं। हालांकि इसका कोई साइंटिफिक बैकग्राउंड नहीं है। एक और बात आपको बताता हूं, जो पेंगोलिन के स्केल्स होते हैं वो एक्चुअली में केराटिन से बने होते हैं। It is a kind of protein. ये वही प्रोटीन है जो हमारे नेल्स को भी बनाता है, इंसानों के नाखूनों को। तो फिर हम अपने नाखूनों को ही उखाड़ कर क्यों नहीं इलाज कर लेते? लेकिन हम ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि उससे तो हमें पेन होगा। पेंगोलिन को मारने में हमारा तो कुछ नहीं जाता, इसलिए पेंगोलिन को मार दिया जाता है। ये एक सैड ट्रुथ है। जो पेंगोलिन के लंबे क्लॉज होते हैं वो मदद करते हैं उनको जमीन खोदने में, क्योंकि ये टर्माइट्स को भी खाते हैं। तो जमीन को जब ये खोदते हैं तो इन्हें टर्माइट्स मिल जाते हैं जिसे खा लेते हैं ये। यही इनका स्टेपल फूड यानी कि एक मुख्य भोजन होता है। तो डाइट में ये चींटियों को भी खाते हैं, टर्माइट्स को भी खाते हैं, कोई लार्वा मिल गया तो उसे भी खाते हैं। 8 स्पीसीज पेंगोलिन्स की पाई जाती हैं 2 कॉन्टिनेंट पर, एशिया और अफ्रीका में। इंडियन पेंगोलिन और चाइनीज पेंगोलिन ये दो हैं जो India में पाए जाते हैं। जो इंडियन पेंगोलिन है वो आपको पूरे देश में मिल जाएगा, हिमालय के साउथ में, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को छोड़ के, जबकि चाइनीज पेंगोलिन आपको मेजरली नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में ही मिलता है। अब यहाँ पर प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो शेड्यूल 1 में है ये wild life protection act of 1972 के।
अपेंडिक्स वन में है साइट्स के। साइट्स का फुल फॉर्म होता है convention on international trade in endangered species. व्यापार को रोकने की कोशिश की जाती है ताकि जीवों को ना मारा जाए। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये है इंडेंजर्ड, हम बात कर रहे हैं इंडियन पेंगोलिन की। Chinese pangolin wild life protection act of 1972 के शेड्यूल वन में है और ये है क्रिटिकली इंडेंजर्ड आईयूसीएन की रेड लिस्ट में। तो ये आप जानते रहिएगा कि दोनों के स्टेटस में अंतर है, इंडियन पेंगोलिन इंडेंजर्ड है और चाइनीज पेंगोलिन क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अश्वगंधा के बारे में है। ये बहुत अनयूजुअल होगा कि कोविड के इतने बड़े टाइम ड्यूरेशन के दौरान आपने इस शब्द को ना सुना हो। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने एक कोलैबोरेशन किया है यूके का, जो London school of hygiene and tropical medicine है उसके साथ, जिसमें ये स्टडी को कंडक्ट करेंगे अश्वगंधा के ऊपर कि क्या ये कोविड नाइन्टीन की रिकवरी में बेनिफिशियल है। वैसे मैसिव स्केल पर इसका इस्तेमाल किया गया कोविड नाइन्टीन की रिकवरी के लिए। ट्रेडिशनली ये प्रूवन था कि ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और बॉडी को ताकत देता है, मजबूत बनाता है कई प्रकार के स्ट्रेस को दूर करने को लेकर। अश्वगंधा का साइंटिफिक नेम है विथेनिया सोमनिफेरा। इसे इंडियन विंटर चेरी के नाम से भी पुकारा जाता है बिकॉज इसमें एक फ्रूट आता है जो चेरी की तरह ही होता है, लेकिन जो इसके काम का हिस्सा होता है पौधे का वो होती हैं इसकी रूट्स यानी कि जड़ें। ट्रेडिशनल इंडियन हर्ब्स में इसका इस्तेमाल एनर्जी को बूस्ट करने के लिए, स्ट्रेस को कम करने के लिए और इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए काफी लंबे समय से किया जाता रहा है। इसे एडाप्टोजन के रूप में क्लासिफाई किया जाता है। इसका मतलब ये है कि ये बॉडी में स्ट्रेस को मैनेज करने की क्षमता रखता है। काफी लंबे समय से इसका इस्तेमाल होता आ रहा है, क्योंकि जो जो दिक्कतें ये क्योर करने में कैपेबल है वो सारी प्रॉब्लम्स हमें कोविड नाइन्टीन में देखने को मिलती हैं, इसीलिए मैसिव स्केल पर इसका इस्तेमाल उसमें भी रिकवरी के लिए किया गया। अश्वगंधा को वाइडली जो ड्राई पार्ट है सब ट्रॉपिकल रीजन का India में, वहां पर उगाया जाता है, जैसे कि राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्से। ये India के ऐसे रीजन्स हैं जहां पर अश्वगंधा उगाया जाता है। इसे देखिए बहुत ज़्यादा बारिश की आवश्यकता नहीं होती, ये ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है। 60 से 75 सेंटीमीटर रेनफॉल हो गई, that will be enough. Temperature 20 degree Celsius से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच हो तो ये काफ़ी सूटेबल होता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ई रुपी के बारे में है। इंडियन गवर्नमेंट लॉन्च करने जा रही है electronic voucher based digital payment system, नाम दिया गया है ई रुपी। ये India का electronic voucher based digital payment system होगा जो पर्सन स्पेसिफिक और पर्पज स्पेसिफिक होगा। अब ये है क्या, आसान भाषा में समझना जरूरी है। सरकार वेलफेयर स्कीम्स के माध्यम से जो उनके नागरिक हैं उनको कई तरीके के सपोर्ट देना चाहती है, जैसे कि वो चाहते हैं कि वो आपको मुफ्त में खाना दे दें या फिर वो आपको कोई मेडिसिन की किट दे दें। इन दैट केस अगर वो सीधे सीधे पैसा देते हैं, जैसे अच्छा तो यही होता है कि सीधा आपके अकाउंट में पैसे दे दिए जाएं। अब इसमें दो कंडीशन बनती हैं। हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जिनके पास अकाउंट हो ही ना, और हो सकता है कुछ ऐसे लोग हों जिनके अकाउंट में पैसा आ जाने के बाद वो उसे मिसयूज करें। अगर उन्हें खाने के लिए वाउचर दिया गया है तो वो उसका खाना ना खरीद के वाइन खरीद लें, दारू खरीद लें और पैसे को मिसयूज कर दें। इन that case एक अल्टरनेटिव हो सकता है ये ई रुपी, जिसमें आपके मोबाइल पर आएगा एक क्यूआर कोड। आपके अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे, मोबाइल पे क्यूआर कोड आएगा। अब आपके पास अकाउंट हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास मल्टीमीडिया सेट नहीं है तो आपके मोबाइल पर आ जाएगा एक मैसेज। सिंपली एग्जाम्पल लेते हैं कि सरकार चाहती है कि ऐसे लोग जिनको टीबी की प्रॉब्लम है उन्हें उसकी मेडिसिन की एक किट दी जाए। तो ट्यूबरकुलोसिस के जो पेशेंट्स हैं उन्हें आइडेंटिफाई करके उनके मोबाइल पर एक क्यूआर कोड दे दिया जाएगा या मोबाइल में एक मैसेज भेज दिया जाएगा। अब कुछ डेजिग्नेटेड शॉप्स होंगी जो ट्यूबरकुलोसिस की मेडिसिन की किट प्रोवाइड करवाती हैं। उस व्यक्ति को दुकान पर जाना है और उन्हें वो क्यूआर कोड या मैसेज दिखा देना है। अब वो दुकानदार उसे स्कैन करेगा। स्कैन करने के बाद आपके मोबाइल पर आ जाएगा एक ओटीपी जो आप दुकानदार को बता देंगे। उसके बाद वो आपको वो टीबी की किट दे देगा। इन that case आप उस क्यूआर कोड या मैसेज का इस्तेमाल किसी भी और तरीके से नहीं कर सकते। देखिए, इसके बाद इस चीज के मिसयूज होने के चांसेस सिर्फ इतने बनते हैं कि कोई व्यक्ति अपना क्यूआर कोड दुकानदार को स्कैन करवाए और दवा की बजाय पैसे ले ले। हजार रुपए की वो किट है तो वो दुकानदार से सात सौ रुपए ले ले। अब अगर कोई इतना करने पर उतर आएगा ना, फिर तो इसका एक ही ऑप्शन बचता है कि सरकार कुछ हेल्थ एक्सपर्ट्स को भेज के उसके मुंह में जबरदस्ती दवा ठूस के और पानी डाल दे। अब इतना तो कोई कर नहीं सकता, फिर भी ये काफी अच्छा विकल्प है। इसे डेवलप किया गया है National Payment Corporation of India के द्वारा, Department of Financial Services, Ministry of Health and Family Welfare और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। इन सभी लोगों ने मिलकर इसे डेवलप किया है। वर्किंग यही है, मोबाइल फोन में या तो एसएमएस स्ट्रिंग आएगी या क्यूआर कोड आएगा। ये ई वाउचर की तरह वर्क करेगा जो कुछ स्पेसिफिक सेंटर्स पर ही एक्सेप्ट किया जाएगा। इसके लिए किसी credit card, debit card, mobile app, internet banking किसी की आवश्यकता नहीं है। तो कुल मिला के जो ई रुपी है वो सर्विसेज को स्पॉन्सर करने वाली एंटिटी को बेनिफिशियरी से जोड़ देगा बिना किसी फिजिकल इंटरफेस के। स्पॉन्सर कोई भी हो सकता है, सरकार भी हो सकती है, कोई प्राइवेट एंटिटी भी हो सकती है। इस सिस्टम को एनपीसीआई के द्वारा ही बनाया गया है उनके यूपीआई प्लेटफॉर्म पर। जो स्पॉन्सर्ड बैंक्स होंगे, जो बोर्डेड बैंक्स होंगे, वो भी इसका हिस्सा होंगे। लाइक सरकार किसी से तो पैसा दिलवाएगी ना उस दुकानदार को जिसको आप स्कैन करवा रहे हो क्यूआर कोड। कोई कॉर्पोरेट या गवर्नमेंट एजेंसी इसका इस्तेमाल कर सकती है पार्टनर बैंक के साथ मिलकर। मान लीजिए कोई कंपनी है, वो चाहती है कि लोगों को फूड वाउचर्स दे अपनी social corporate social responsibility programme के तहत, तो वो भी लोगों के जो भी नीडी लोग हैं उनके मोबाइल पे क्यूआर कोड या फिर मैसेज स्ट्रिंग भेज सकते हैं। जो बेनिफिशियरी होंगे उन्हें उनके मोबाइल नंबर से आइडेंटिफाई किया जाएगा और वाउचर उस व्यक्ति के नाम से उसे पहुंचा दिया जाएगा। ये लीक प्रूफ डिलीवरी है वेलफेयर सर्विसेज की। प्राइवेट सेक्टर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत। हमारा next article North Eastern Space Application Centre के बारे में है। एन ई सैक या नी सैक, ये अभी एक सैटेलाइट मैपिंग करने वाले हैं बॉर्डर एरियाज की, ताकि साइंटिफिकली डिमार्केट किया जा सके जो राज्यों के बीच की बाउंड्रीज हैं उनको।
नीसैक ज्वाइंट इनिशिएटिव है डॉस और नेक का। डॉस का फुल फॉर्म है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और नेक का फुल फॉर्म है नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल। इसे ज्वाइंटली बनाया गया था 2005 में, शिलोंग में लोकेटेड है। उद्देश्य यही है कि पूरे रीजन को डेवलपमेंटल प्रोसेस में इंटीग्रेट करना है, जो भी टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट रिक्वायर्ड है उसे प्रोवाइड करवाना है। नेक की बात करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल की, ये एक स्टैचुरी बॉडी है। North Eastern Council Act of 1971 को अमेंड किया गया था 2002 में और उसी के माध्यम से इसे बनाया गया था। जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं आठ, वहाँ पर ये एक नोडल एजेंसी की तरह काम करता है वहाँ की इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट के लिए। वो आठ राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा। ध्यान दीजिएगा इसमें छठवें शेड्यूल के वो चार राज्य भी शामिल हैं। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, आप उसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। छठे शेड्यूल में कौन से चार राज्य हैं जो इसका हिस्सा है, यहां पर बताया जा रहा है, बताइएगा आप। एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होते हैं काउंसिल के होम मिनिस्टर और जो डोनर मिनिस्टर होते हैं वो वाइस चेयरमैन होते हैं। जो काउंसिल होती है उसमें आठों राज्यों के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर्स हिस्सा होते हैं। ठीक है, हमारा next article National Legal Service Authority यानी कि नालसा के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस यू यू ललित ने यह कहा कि हर पुलिस स्टेशन में पूरे देश में एक डिस्प्ले बोर्ड होना चाहिए जहां पर इस इंफॉर्मेशन को पब्लिश किया जा सके कि हर व्यक्ति किस प्रकार से लीगल एड अवेल कर सकता है। अगर उसके पास लॉयर नहीं है, लीगल एडवाइस नहीं मिल रही है, तो वो कैसे उसे पा सकता है। देखिए हमारे डीपीएसपी में एक आर्टिकल है, आर्टिकल 39, उसका एक हिस्सा है 39 ए, उसमें फ्री लीगल एड देने की बात की गई है। उसी दिशा में काम करते हुए नालसा का गठन किया गया था 1987 में, जिसके लिए लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट आया था। पर्पज यही था कि लोगों को फ्री लीगल सर्विस दी जाए, जो Society का वीकर सेक्शन है, जिसके पास में भी पैसे ना हो और वो लीगल सर्विसेज अफोर्ड ना कर पाए, सभी लोग जस्टिस अवेल कर सकें, किसी इकोनॉमिक या अदर डिसेबिलिटी की वजह से उन्हें वो डिनाई ना किया जाए, यही उद्देश्य है इसका। न्यायदीप ऑफिशियल न्यूज़ लेटर है नालसा का, जहां पर वो अपनी सारी जानकारियां देते हैं। नालसा ही लोक अदालत कंस्टिट्यूट करवाता है, जहां पर मुद्दों को एमिकेबली यानी कि सर्वसम्मति से सुलझाने का प्रयास किया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो इस एक्ट का सेक्शन थ्री क्लॉज टू ये कहता है कि Chief Justice of India patron in chief होंगे, यानी कि उन्हीं के गाइडेंस में नालसा वर्क करेगा, और जो सेकंड सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो इसके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन होंगे। स्टेट में भी ये अथॉरिटी होती है जिसे स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी कहा जाता है। ये नालसा के जो डायरेक्शन में पॉलिसीज हैं उनको स्टेट में इंप्लीमेंट करता है, यानी कि फ्री लीगल सर्विस देता है और राज्यों में लोक अदालत गठित करता है। स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी, इसे हेड किया जाता है ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट के उस राज्य में होते हैं उनके द्वारा। डिस्ट्रिक्ट्स में भी ऐसी अथॉरिटीज होती हैं जिन्हें कहा जाता है डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी। ये राज्यों में नालसा के जो भी प्रोग्राम्स हैं उनको इंप्लीमेंट करते हैं। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का कॉम्प्लेक्स होता है वहीं पर सिचुएटेड होता है और जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं वही इसे चेयर भी करते हैं। इस संबंध में एक प्रश्न प्रीलिम्स 2013 में पूछा गया था।
दो स्टेटमेंट थे आपके सामने। पहला ये था कि नालसा का ऑब्जेक्टिव है फ्री और कॉम्पिटेंट लीगल सर्विस प्रोवाइड करवाना वीकर सेक्शन जो Society का है उसे इक्वल अपॉर्चुनिटी के बेसिस पे। दूसरा स्टेटमेंट था कि ये गाइडलाइंस इशू करता है स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के लिए ताकि वो लीगल प्रोग्राम्स और स्कीम को पूरे देश में इंप्लीमेंट करें। दो के दोनों ही स्टेटमेंट यहां पर सही हैं और जवाब है C, both one and two are correct. कुछ स्टेटमेंट हैं, आपको सही जवाब बताना है। NALSA chief justice of India इसके पैटर्न इन चीफ होते हैं। इंडियन पेंगोलिन क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। North Eastern Council non statutory body है। Home minister ex officio chairperson होते हैं। ई रूपी India का electronic voucher based digital payment system है। इसका जवाब यहां पर दिया गया है, पहला और चौथा सही है। दूसरा गलत इसलिए है because ये इंडेंजर्ड है ना कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड, और तीसरा गलत इसलिए है because ये स्टैचुरी बॉडी है ना कि नॉन स्टैचुरी। इस सेशन की PDF आपको ONLYIAS के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप सिंपली टेलीग्राम में जाके ONLYIAS नथिंग एल्स सर्च कर लीजिएगा, एक लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा, उसे ही ज्वाइन कर लीजिएगा। आज के इस सेशन में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।